अभी मैं नहां के आई हूँ, बहुत गर्मी है, बहुत ही गर्मी है, अभी तो देर बच चुके है, पौने दो बचे है इतना काम एक पाच मिनिट भी नहीं मिलता कि मैं बैठ जाओं, अभी रहाने के बाद थोड़ा आके बैठे हूँ, तीन-चार घंटा थोड़ा रेस्ट होता है, फिर राम को जाके रोटी बनाना, टिनर पेंकिंग, कितना काम होता है घर में, इसी बीच मैं वीडियो बनाती हूँ, एडिटिंग करती हूँ, विदाउट एन्य हेल्पिंग हैंड, कोई हेल्प नहीं है, बहुत ही गर्म बाप रे, इतना, इसी रूम है, मगर फिर भी सोईट हो रहा है, आज से तो ज्यादा गर्म होगा, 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 होट डे चालू हो गया, चार पास दिन ऐसे ही चलता रहेगा, थक चुकी, मैं बिल्कुल थक गई, इसना काम होता है न, घर में बहुत सारा काम होता है, रसोई बदा, रसोबा से उठके है, अभी तो हैर थोड़ा ओट है, बीगा हुआ है, तो अभी मैं कंगी नहीं करूंगी, कर दिन कर तो है के लुष है कर दोड़ते है तो ही हुआ है таких टीच, जर फिंफनु जे कर दोक्दा पारे क्यूंए और अदाठके हुआ है खग कि थोड़ा कि थोड़ा कि थोड़ा अधा गंट के लिए रेस्ट करूंगे फिर जाके लांच बगड़ा जो होगा को करूंगे इतने गर्मी में ना खाने का मन भी नहीं होता है जो जितना काम करता है उसको उतना ही काम मिल जाता है जो नहीं करता है उसको कोई बात नहीं पर उसका रेस्ट ही मिलता है मैं काम में बिजी रहती हूं यह सारे लेकर ताइम भी चला जाता है अलुटा बलता घुछ बात भी दिमा प कार्में नहीं आता है इसलिए हर rest time busy रहना बहुत अच्छ खुता है सहत के लिए और लिए और दिमाग के लिए भी एक बात है ना वो जो बोलते है कि जो इडिल ब्रेन इस दे वर्क्शोप गोस्ट एक फ्रेज है एक मेर कंगी बीच बीच में विगा हुआ है तो आज ए छोटा सा वीडियो इंपर इंट करते हैं फिर्मिने के नेक्स वीडियो और टादा